हेलो दोस्तों, Siita ki kahani में आपका स्वागत है। आज डॉक्टर शालू और डॉक्टर पूजा खिलौनों से भरी गाड़ी लेकर गांव में आई हैं। तो चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होने वाला है। ये क्या डॉक्टर पूजा, क्या अब तुम खिलौने बेचने का काम शुरू कर रही हो? <laughs> वैसे अच्छा बिजनेस है। <laughs> अरे डॉक्टर शालू, ये कैसी बातें कर रही हैं आप? मैं ये खिलौने बेचने के लिए नहीं, बच्चों को बांटने के लिए लाई हूँ। <laughs> आपको पता है ना बच्चों को पेपा पिग का कार्टून कितना पसंद है, इसलिए मैं पेपा पिग भी लेकर आई हूँ। और ढेर सारे खिलौने हैं इस गाड़ी में, जो कि मैं बच्चों को सुई लगवाने के बाद दूंगी और बच्चे आराम से सुई लगवा लेंगे, हमें बिल्कुल परेशान नहीं करेंगे। वाह डॉक्टर पूजा, मानना पड़ेगा आपको, वैसे अच्छा आइडिया है। तो चलो अब बच्चों को सुई लगाने चलते हैं। हमें बहुत सारे बच्चों को सुई लगानी है, पूरे गांव का चक्कर लगाना होगा, गांव का कोई भी बच्चा छूटना नहीं चाहिए। अरे उसके लिए भी मेरे पास एक आइडिया है डॉक्टर शालू। मैं सभी बच्चों के घर जाकर कहती हूँ, सब लोग यहीं पर आ जाएंगे। अरे हाँ हाँ, ये बिल्कुल सही रहेगा। तब तक मैं यहाँ पर सारे खिलौने सेट कर देती हूँ। हाँ ठीक है ठीक है, आप ये काम संभालिए, मैं गांव में जाकर सबको बता देती हूँ, सब लोग यहाँ खेतों में ही आ जाएंगे। तब तक सारे खिलौने आप अच्छे से सेट करवा लीजिएगा। चलो अब मैं जाती हूँ, गांव भर में मुझे सब बच्चों को बोल कर आना होगा। और हाँ डॉक्टर शालू, अच्छे से सेटअप लगा देना खिलौनों का। हाँ मैं सब जानती हूँ डॉक्टर पूजा, अब तुम जल्दी से जाओ, वैसे भी मैं तुम्हारी सीनियर हूँ। हाँ अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है, मैं जा रही हूँ, सभी बच्चों को बुला लाऊंगी। कितना अच्छा है ये पेपा पिग का सेट, बच्चे तो देखकर खुशी से झूम उठेंगे। चलो जाती हूँ मैं। और यहाँ सीता के घर में सभी बच्चे अपनी मम्मी से खिलौने लेने की जिद कर रही होती हैं। मम्मी चलिए ना मार्केट चलते हैं, पता है डिंकी बहुत सुंदर सुंदर खिलौने लेकर आई है, मुझे भी ढेर सारे खिलौने खरीदने हैं। चलिए ना मम्मी प्लीज चलिए, मुझे खिलौने दिला दीजिए। अरे हाँ मम्मी, आपने कहा था कि अगर हम अच्छे से पढ़ाई करेंगे तो आप हमें ढेर सारे खिलौने दिलाएंगी, दिलवा दीजिए ना अब। हाँ मैंने बोला तो था, लेकिन मैंने ये तो नहीं कहा था कि मैं आज ही तुम्हें खिलौने दिलवाऊंगी। देखो एक दो दिन बाद हम जरूर जाएंगे, लेकिन आज मैं नहीं जा सकती। नहीं नहीं मम्मी, आपको खिलौने दिलाने पड़ेंगे, दिलाने पड़ेंगे। चलो मम्मी जल्दी चलो।
हाँ हाँ खिलौने दिलाओ दिलाओ, मैं भी खिलौने लूंगा, ढेर सारे खिलौने लूंगा, ढेर सारे।
आज हम बाजार नहीं जा रहे, मतलब नहीं जा रहे। तुम लोग इतनी ज़्यादा जिद भी मत करो, ठीक है ना? अरे हाँ, ये बच्चे भी ना बहुत जिद्दी होते जा रहे हैं। जब देखो इन्हें बाजार जाने का बहाना चाहिए बस। कोई कहीं नहीं जाएगा, चुपचाप बैठ जाओ सब।
गंदी दादी माँ, मोटी दादी माँ, खिलौने ना दिलाती। मम्मा गंदी मम्मा, मोटी दादी माँ गंदी, खिलौना ना दिलाती। शुटकी के मम्मा अच्छी मम्मा होती, शुटकी को ठेल छाले खिलौने दिलाती। मेरे मम्मा गंदी मम्मा होती, मुझको कोई खिलौना ना दिलाती।
दीदी देखो तो सही इस लड़के को कैसे ड्रामा कर रहा है, लेकिन आप इनकी बातों में बिल्कुल नहीं आना। ये लोग भी ना हमेशा ही जिद करती हैं। अब हम इनकी कोई बात नहीं सुनने वाले। चलिए दीदी चलते हैं यहाँ से, हमें भी बहुत सारा काम करना है। आप लोग तो सच में ही बहुत बुरे हो। चिंटू ठीक कह रहा है, मोटी दादी माँ भी हमारी बात नहीं सुनती। चलो चिंटू चलते हैं यहाँ से। <laughs> वैसे ये चिंटू अच्छी एक्टिंग कर रहा है। <laughs>
मैं भी जाता हूँ, मम्मा मुझको खिलौना नहीं दिलाती, गंदी मम्मा बन जाती।
तभी यहाँ पे डॉक्टरनी जी आ जाती है और वह बच्चों की सारी बातें सुन लेती है। अरे ये तो अच्छा मौका है, बच्चों को खिलौने चाहिए और उनकी मम्मी नहीं दिला रही, तो चलो मैं जाकर बताती हूँ कि सुई लगवाने के बदले मैं उन्हें खिलौने देने वाली हूँ। अरे बच्चों, क्या तुम सुई लगवाओगे? अरे बाप ले, एक तो हमें खिलौने नहीं मिले, ऊपर से अब सुई लगवानी पड़ेगी।
मैं सुई ना लगवाता, गंदी सुई ना लगवाता।
<laughs> वो बात यह है डॉक्टर जी, बच्चों को खिलौने चाहिए, वो इसीलिए नाराज हैं। आप और किसी दिन आ जाना तो ये आराम से सुई लगवा लेंगे, लेकिन आज ये नहीं लगवाएंगे। अरे बच्चों को खिलौने देने ही तो मैं आई हूँ। जो भी बच्चा आराम से सुई लगवाएगा उसे सुंदर सुंदर खिलौने दिए जाएंगे। क्या कहा, खिलौने? अरे वाह, फिर तो मैं आराम से सुई लगवा लूंगी डॉक्टर लीजिए। <laughs> और मैं भी आराम से सुई लगवा लूंगी। लीजिए जल्दी से आप मेरे हाथ में सुई लगा दीजिए और खिलौने दे दीजिए। नहीं नहीं डॉक्टर जी, सबसे पहले आप मुझे सुई लगा दीजिए और मैं अपना फेवरेट खिलौना लूंगी।
ये ये मैं भी सुई लगवाऊंगा, मैं भी सुई लगवाऊंगा, ला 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 ला।
<laughs> ठीक है बच्चों, अपनी मम्मी को लेकर जल्दी से खेतों में आ जाओ। ये चलो मम्मी जल्दी चलो, हम तो सुई लगवा लेंगे और अपनी पसंद के खिलौने ले लेंगे। चलो चलो जल्दी चलो। हाँ जल्दी चलो बेटा, नहीं तो अच्छे अच्छे खिलौने पहले ही खत्म हो जाएंगे। अरे वाह, मेरे पैसे भी खर्च नहीं हुए और बच्चों को खिलौने भी मिल जाएंगे। <laughs> और इधर सभी बच्चे सुई लगवाने के लिए खेतों में आ जाते हैं।
छुटकी छुटकी तुम भी सुई लगवाओ थी।
अरे देखो चिंटू को कितना खुश हो गया छुटकी को देखकर। चलो अच्छा है, अब तो बच्चे खुश हो गए हैं। <laughs> चलो जल्दी चलो, सबसे पहले हम सुई लगवाएंगे और अपना फेवरेट खिलौना ले लेंगे। अरे वाह, यहाँ तो पेपा पिग का सेट भी है। अरे वाह, मजा ही आ गया। <laughs> मैं ये पेपा पिग का सेट ले लूंगी और तुम कोई सुंदर सा खिलौना ले लेना, ठीक है ना स्वीटी? फिर हमारे पास दो दो खिलौने हो जाएंगे। ला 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 ला। अरे हाँ, तुम बिल्कुल सही कह रही हो। तुम पेपा पिग का सेट मांग लेना और मैं कोई दूसरा अच्छा सा खिलौना ले लूंगी। और चिंटू तुम भी अच्छा सा खिलौना लेना, ठीक है ना? यहाँ पर सभी बच्चे सुई लगवाने के लिए आए हैं। डॉक्टर जी सबसे पहले मुझे सुई लगा दीजिए। अरे देखा आपने कैसे बच्चे एक्साइटेड हो रहे हैं सुई लगवाने के लिए। <laughs> वैसे मैं हूँ ही इंटेलिजेंट, अच्छा आइडिया लगाती हूँ। अरे हाँ हाँ, अब कितनी तारीफ करेंगे डॉक्टर पूजा आप। चलो सभी बच्चों को सुई लगाना शुरू करते हैं। राजू, बंटी, सोनल, स्वीटी, डिंकी, पूजा, छुटकी, सब लोग बैठ जाओ बेटा, लाइन में बैठ जाओ, सबको मैं सुई लगा देती हूँ और फिर खिलौने लेना तुम।
she she मैं खिलौना लूंगी, सुंदर सा खिलौना लूंगी, ला ला ला।
<laughs> अरे देखो ना छुटकी कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है। <laughs> एकदम नन्ही सी गुड़िया लग रही है बिल्कुल। अरे वाह, सब बच्चे कितने अच्छे हैं, देखो आराम से बैठ गए हैं। चलो अब मैं स्वीटी को सबसे पहले सुई लगा देती हूँ। स्वीटी अपना हाथ सीधा रखो, ठीक है ना? आ, इतनी जोर से सुई लगा दी, मम्मी मम्मी। अरे बस करो स्वीटी, देखो लग गई सुई, इतनी जोर से भी नहीं लगाई थी मैंने, ठीक है ना? जाओ अब जाकर अपना खिलौना ले लो। यह लो चुटकी, अब तुम्हें भी लगा देती हूँ। अरे बस करो चुटकी, देखो लग गई सुई। चलो अब मैं अपना खिलौना ले लेती हूँ। ला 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 ला, मैं तो ये यूनिकॉर्न का स्कूटर लूंगी, कितना सुंदर है। <laughs> देखो स्वीटी दीदी, मेरा स्कूटर सबसे सुंदर। <laughs> अरे वाह, मैं तो ये पेपा पिग का शर्ट लेने वाली हूँ। डॉक्टर जी मुझे सुई लगा दो। अरे ना ना, आप पहले मुझे सुई लगा दीजिए, ये पेपा पिग का शर्ट तो मैं ही लूंगी डॉक्टर जी। अरे देखो बेटा, ये किसी एक को नहीं मिल सकता, इन्हें दो बहन भाई ही मिलकर ले सकते हैं। ऐसा करो डिंकी, तुम अपने भाई राजू के साथ मिलकर ये पेपा पिग का सेट ले लो।
नहीं, मैं ये पेपा पिग का सेट नहीं लूंगा।
अरे राजू प्लीज, तुम ये मेरे साथ मिलकर ले लो ना, हम खूब खेलेंगे।
नहीं, मैं तो ये शरारती बंदर लूंगा, मेरे जैसे शरारती बंदर। <laughs>
<laughs> कितना प्यारा बंदर है। अरे हाँ, तुम तो खुद ही एक बंदर हो, इसलिए तुम्हें बंदर ही पसंद आए हैं। हम्म, गंदे हो तुम बहुत ज़्यादा। मैं तो आज से तुम्हारी करती हूँ। ये मजा ही आ गया, अब तो मैं और चिंटू ये पेपा पिग लेंगे।
हाँ, हम पेपा पिग लेंगे, सुंदर सा पेपा पिग हम लेंगे। <laughs>
ठीक है, तुम और चिंटू ये पेपा पिग का सेट ले सकती हो। चलो अब हाथ आगे करो और सुई लगवा लो। देखो अपना हाथ हिलाना नहीं, ठीक है ना? मैं बिल्कुल धीरे से तुम्हें सुई लगाऊंगी। देखो बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा। वेरी गुड, बहुत अच्छा। थैंक यू आपका डॉक्टर लीजी। चलो चिंटू अब तुम भी सुई लगवा लो जल्दी से, फिर ये पेपा पिग का सेट लेकर हम खूब खेलेंगे। <laughs>
ये मुझको भी सुई लगा दो जल्दी से।
<laughs> अरे वाह चिंटू,
वाह, वाह, जोर से सुई नहीं लगाना, जोर से।
अरे लग गई चिंटू। देखो बिल्कुल धीरे से ही मैंने सुई लगाई है। चलो उठ जाओ तुम। यह लो तुम भी सुई लगवा लो डिंकी। अरे वाह, सभी बच्चों ने अच्छे से सुई लगवा ली। अब तुम अपने पसंद के खिलौने ले सकते हो। तुम सबका बहुत ही शुक्रिया बच्चों, तुम सब बहुत अच्छे हो। चलो मैं तो ये बॉलिंग की गाड़ी ले लेती हूँ। वैसे तो मुझे पेपा पिग बहुत ज़्यादा पसंद था, पर वो मुझे नहीं मिला। अरे वाह, अरे वाह, हमको तो पेपा पिग मिल गया। ला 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 ला। अरे ये क्या डिंकी, तुम उदास क्यों हो? मुबारक हो सोनल, तुम्हें तुम्हारा फेवरेट पेपा पिग का खिलौना मिल गया। <laughs> तुम तो मेरी सहेली हो, तुम भी मेरे साथ खेलने के लिए आ जाना मेरे घर, हम खूब मजे करेंगे। अरे वाह, सच में तुम तो बहुत अच्छी हो सोनल। ये हम सब मिलकर खेलेंगे। ला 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 ला।
हाँ, हम सब मिलकर खेलेंगे।
और इस तरह से सभी बच्चे बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं। अरे वाह दीदी, बच्चों ने कितने अच्छे से सुई लगवा ली और बिना पैसे खर्च किए बच्चों को खिलौने भी मिल गए। <laughs> हाँ राधा, तुम बिल्कुल सही कह रही हो। देखो तो सही, सभी बच्चे कितना खुश हैं। दोस्तों आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम कल फिर आएंगे ऐसी ही इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय प्यारे दोस्तों, कल फिर मिलेंगे।